Hello everyone, welcome back to our channel Sunshine Fortunes Education. मेरा नाम Gunjan Malhotra है और मैं एक ओवरसीज एजुकेशन कंसल्टेंट हूँ। तो आज एक गुड न्यूज़ लेके आ रहे हैं। एक बहुत ही अच्छा आर्टिकल मेरे को देखने को मिला है और मेरे को लगा कि इन्फॉर्मेशन मुझे आपके साथ शेयर करनी चाहिए। तो न्यूज़ जो है यूके को लेके है। यूके में जो वीज़ा डिलेज देखने को मिल रहे थे अब वो आपको नहीं देखने को मिलेंगे, बिकॉज यूके की जो गवर्नमेंट है वो ट्राई कर रही है प्रोसेस करने की वीज़ा एप्लीकेशन को पंद्रह दिनों के अंदर जनरली, और उन्होंने अपना ये टारगेट सेट किया है पर्टिकुलरली इंडियन एप्लीकेंट्स के लिए। तो इंडिया में जो भी यूके के वीज़ा प्रोसेस होने वाले हैं उसमें पंद्रह दिन का टारगेट रख के वो जल्दी से जल्दी आउटकम देने की कोशिश करेंगे। और आप ये मान के चलिए कि ये जो टाइमलाइन मैं आपको बता रहा हूँ सिर्फ ट्रैवल टूरिस्ट वीज़ा या वर्क वीज़ा के लिए नहीं, बल्कि स्टूडेंट वीज़ा के लिए भी ये इम्प्लीमेंट किए जाने की कोशिश होने वाली है। यूके गवर्नमेंट जो है वो पंद्रह दिन का प्रोसेसिंग का टारगेट अपना रखने वाली है। इसमें वीज़ा ट्रैकिंग और यूके वर्क वीज़ा रिक्वायरमेंट और पर्टिकुलरली इंडियन जो एप्लीकेंट्स हैं उनको लेके ये सारी चीज़ें ध्यान में रखा जाएगा। अब यूके की जो गवर्नमेंट है वो ऐसा क्यों कर रही है इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। देखिए, यूके जो है वो इंडिया को एक लॉन्ग टर्म पार्टनर के तौर पे देखता है और टूरिस्ट वीज़ा को जब वो जल्दी प्रोसेस करके अगर वो देंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा टूरिस्ट इंडिया से यूके में जाएंगे, ट्रैवल करेंगे, वहाँ की इकोनॉमी को कंट्रीब्यूट करेंगे। स्टूडेंट वीज़ा की बात करें तो ऑलरेडी एक बहुत ही ल्यूक्रेटिव डेस्टिनेशन है और बहुत ज़्यादा इंटरनेशनल स्टूडेंट्स पर्टिकुलरली इंडिया से यूके की तरफ अपना रुख करते हैं और वहाँ जाकर अपनी पढ़ाई जो है वो करते हैं, और ये भी यूके की जो यूनिवर्सिटीज़ को रन करने में काफ़ी मदद करता है और काफ़ी सपोर्ट करता है। तो इस चलते यूके जो है अपना स्टडी वीज़ा का भी प्रोसेसिंग टाइम कम करेगा ताकि max to max Indian students UK में जाके पढ़ सकें और वहाँ पे post study work visa का जो फ़ायदा है, बेनिफिट है, उसको भी उठा सकें और वहाँ की इकोनॉमी को ग्रो करने में मदद भी कर सकें, वहाँ पे स्किल्ड वर्क फोर्स के रूप में सेटल कर सकें। वर्क परमिट की बात करें तो अगर पंद्रह दिन का जो टारगेट है यूके गवर्नमेंट पूरा कर पाती है तो जो स्किल शॉर्टेज है उनका, पर्टिकुलरली हेल्थ केयर वर्कर और केयर वर्कर वाली जो कैटेगरी रहती है और स्टेम प्रोग्राम्स वाले जो पोस्ट रहती है वहाँ पे, उसका जो शॉर्टेज है उसको इस पर्टिकुलर स्टेप से उन लोग जल्दी गैप को फिल कर पाएंगे और इंडियन स्टूडेंट्स को इसका काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। तो अगर आप भी यूके जाके पढ़ना चाहते हैं हमारी टीम से कनेक्ट कीजिए, हमारी टीम आपको गाइड करेगी, हैंड होल्डिंग करके ए टू जेड सारा प्रोसेस करा के देगी और बेस्ट से बेस्ट यूनिवर्सिटी में एडमिशन करा के देगी। May God bless you. I wish you a very happy learning.